Hello Friends, मैं Geeta melwan स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है आने वाली 29 जनवरी को आपका substaff to clerical है जो वो एग्ज़ाम होने जा रहा है। इसके लिए आपके एडमिट कार्ड जो आ चुके हैं, आप इनको अपने एच आर एम एस में जाके डाउनलोड कर लें। अब मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ एक स्ट्रेटेजी जिससे कि आप अपना एग्ज़ाम है जो वो आसानी से क्लियर कर सकते हो। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा कि आप अपना एडमिट कार्ड जल्दी से डाउनलोड कर लें। इसके साथ आप अपनी एक आईडी लगा लें, आईडी की फोटोकॉपी और साथ में एक ओरिजिनल आईडी भी ले जाएं और एक फ़ोटो भी लें अपने साथ, इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। और याद रखना कि आपको अपने एग्जाम से आधे घंटे पहले पहुंचना है, इसलिए कोशिश करें जल्दी निकलें। सेकेंड पॉइंट है हमारा टाइम का कि टाइम, टाइम आपके पास बहुत होता है, टाइम है आपके पास दो घंटे, तो आपके लिए टाइम बहुत है अपना पेपर सॉल्व करने के लिए। थर्ड पॉइंट है हमारा इंस्ट्रक्शन। आपके जब आप एग्जाम में बैठते हो तो पेपर शुरू शुरू होने से पहले आपके पास इंस्ट्रक्शन आ जाते हैं, तो आपने क्या करना है, इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ना है। इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ना, उसमें सब कुछ लिखा होता है कि आपके पास कितना टाइम है, कितने क्वेश्चन होंगे, ठीक है, तो आप ध्यान से पढ़ना। मैं इसको इसलिए कह रही हूँ क्योंकि एक साथ एक बार मेरे साथ हुआ है, मैंने जे आई बी का एग्जाम दिया था, क्या मैंने सोचा कि इसमें सौ क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन आते थे एक सौ बीस, तो मैंने इंस्ट्रक्शन थोड़ा ध्यान नहीं दिया, इंस्ट्रक्शन पे पढ़ा था लेकिन मेरे को ये ध्यान नहीं रहा कि क्वेश्चन कितने हैं, तो मैंने क्या किया, सौ क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, उसके बाद मैंने सोचा ही नहीं कि मैं एक सौ एक पे जाऊं, तो सौ से वापस चल दिए, ठीक है, तो ऐसे मेरे बीस क्वेश्चन अटैम्प्ट करने रह गए थे। इसलिए ध्यान रखना कि इंस्ट्रक्शन आपने ध्यान से पढ़ने हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कॉन्फिडेंस का, न कि ओवर कॉन्फिडेंस। होता क्या है कि आपको कॉन्फिडेंस तो होना चाहिए लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस नहीं। ओवर कॉन्फिडेंस का मतलब ये है कि मान लो आपने सोच लिया कि मैं तो ये चैप्टर पढ़ के आया हूँ और इससे रिलेटेड मेरा कोई क्वेश्चन नहीं रह सकता, ये सोच के आपने एक क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। अगर आपको आ रहा है ठीक है, नहीं आ रहा है तो उसको छोड़ के आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, एक ही क्वेश्चन पर ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा don't go through all the questions. देखो आपने क्या करना है कि ऐसा नहीं है कि जाते ही आपने पहले सारे क्वेश्चन देखने हैं कि ये मेरे को आते नहीं आते आते नहीं सारे के सारे, ऐसे नहीं करना। आपने क्या करना है, फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू कर देना है। अगर आपको फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा है उसको टिक करना है, नहीं आ रहा तो उसको छोड़ो, उससे नेक्स्ट पे चलो। एक क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। और देखो कैसे कि अगर आपको फर्स्ट क्वेश्चन नहीं आ रहा है, अगर आप सोचो कि देखो मान लो आपके पास आ गया सेल्फ हेल्प ग्रुप की फुल फॉर्म पूछना आ गया, ठीक है, एस एच जी की, तो आपको नहीं आ रहा है उधर, तो उसको उस टाइम छोड़ो, उसके बाद आप नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलो। ऐसे करते जाइए, आपको जो रह जाता है उसको छोड़ते जाइए, ऐसे करते करते आप एक बार पूरे हंड्रेड क्वेश्चन कर लें। उसके बाद हो सकता है कि जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप की आपकी फुल फॉर्म पूछ रखी है, बीच में किसी क्वेश्चन में आपसे यही पूछ रहे कि सेल्फ हेल्प ग्रुप वहाँ पे फुल फॉर्म दे दे और साथ में पूछ लें आपसे कि जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप में कितने मेंबर हैं, तो ऐसे है कि एक क्वेश्चन का आंसर है आपको बीच में जो एग्जाम है ना उसके बीच में क्वेश्चन उधर भी मिल सकता है। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, एक बार पूरा पेपर देखना है, जो आ रहा है उसको टिक करना है और जो नहीं आ रहा उसके बाद चल, आगे चलते जाना है, उसके बाद दोबारा आना है फिर जो आपके रह गई। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जिस दिन आपका एग्जाम है उस दिन आप बहुत ज़्यादा पढ़ने की कोशिश ना करें, ऐसा ना हो कि आप पजल हो जाओ। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जब आप एग्जाम को कर लो, ठीक है, उसको सबमिट मत करें, एक बार उसको देख लें पहले कि कोई क्वेश्चन आपका छूट न गया हो। वैसे तो वहाँ पे आपके पास आप पता चल जाता है जब आप सबमिट करते हो तो वहाँ पे वार्निंग आती है कि आपका एक क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है, ये रह गए हैं, तो आप वहाँ पे जा सकते हो।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि देखो ऐसे हो सकता है, लास्ट टाइम क्या हुआ था, एक क्वेश्चन था उसमें आंसर पूछा था, चार ऑप्शन दे दिए थे आपके। क्वेश्चन था कि कैश डिपॉजिट किस मेन्यू ऑप्शन से करते हैं, हमें पता है कि वो पी कैश डेप होता है, लेकिन पी कैश डेप कहीं भी नहीं था। वहाँ पे चार ऑप्शन थे, चारों में एक में था एच कैश डेप और नन ऑफ द अबो कहीं नहीं था, तो पी कैश डेप है ही नहीं था। तो वहाँ पे हमने क्या करना था, एच कैश डेप ही सिलेक्ट करना था। आपको ये नहीं सोचना है कि यहाँ पे पी कैश डेप है ही नहीं तो चारों में से कोई है ही नहीं, तो आंसर क्या करें, उसको छोड़ना नहीं है, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, अपने आप इतना ध्यान देना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ऐसे कि हम कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन पढ़ते हैं, हम उसके आंसर देखते हैं तो क्या लगता है हमें सारे ऑप्शन ठीक लगते हैं, तो ऐसे में हमें मुश्किल हो जाता है कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करें। ऐसे में क्या करना आपने एक एक क्वेश्चन देखते जाना है और जो आपको लगे कि हाँ ये नहीं हो सकता, ऐसे ऐसे करके एक एक करके क्रॉस करते जाना है, जो लास्ट में रह जाता है वही आपका मोस्ट सूटेबल ऑप्शन होगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि अगर किसी कैंडिडेट को कंप्यूटर चलाने में थोड़ी दिक्कत है, उसको नहीं पता कि सबमिट कैसे होगा को, ठीक है, कैसे माउस चलाना है, तो आप इसके रिगार्डिंग जो भी हेल्प लेनी है अपने इंस्ट्रक्टर से एग्जाम से पहले ही ले लें। पेपर शुरू होने के बाद ऐसा करोगे तो आपका टाइम है जो वो वेस्ट होगा। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, इनको आप फॉलो करके अपने एग्जाम को आप और भी बेटर ढंग से कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अभी आपके एग्जाम में तीन दिन और रहते हैं, इनके बीच मैं आपके लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लेके आऊँगी, तो बने रहिए हमारे साथ। Thank you and I wish you best of luck.